किसान भाईयो नमस्कार मैं हूँ डॉक्टर अनिल कुमार त्यागी और आप सब का हर्दिक स्वागत है अमेजिन किसान चागावी किसान भाईयो आज है 28 सितंबर 2019 और मैं अपने चिर्परिचित अम्रूद के बगीचे में खड़ा हूँ मेरे बाईयो और नीबू की लाइन है और यहां से मेरा बाग शुरूए इस महां में हमारे यहां पिछले एक महिने से बारिष नहीं हुए कल थोड़ी बारिष हुई थी आप देखेंगे इस जमीन को यह जमीन थोड़ी सी गिली है इतनी बारिष नहीं हुई जस्ट के यह मिट्टी है थोड़ी गिली होगे थी और आज मैं अपने नीबू में खाल लगवा रहा हूँ और अम्रूद की कुछ कटिंग मैंने पिछल रखिए कि यह मेरा बाद अभी 15 महीने पुराना है यह मैंने 20 जून 2018 में लगाया था पहली कटिंग मैंने फरवरी में करी थी मेरे से गलती हुई थी उस टाइम अक्टूबर में भी मुझे कटिंग करनी चुई थी पिछले साल लेकिन मैंने इस साल पहली कटिंग इसकी फर किसान भाईयों जब तक पोधे दो वर्स के होते हैं तब तक आपको उन्हें केनोपी का रूप हो जाएंगे मेरी पहली दो वीडियो आपने देखिए आज तीसरी वीडियो देखे और अगले वर्स मैं इन से जब सर्दियों की फसल लूँगा तो अच्छी कैनोपी बन चुकी होगी और पोदे दो साल गे हो जाएंगे और अगले साल गेंगे पग देगे आइए मैं आपको दिखाता जो यह दिखा रहा हूँ इसमें पहली कटिंग थी आप ध्यान से जब यह कटिंग मैंने की तो इसमें से एक, दो, तीन, कई साखाई निकली थी तीन साखाई मैंने छोड़ी थी और यह मेरी भी पहली कटिंग थी इसमें से देखिए एक, दो, तीन, तीन साखाई मैंने छो चान सुरू हो गई, बहुत बड़ा बड़ा था, ये करीब साथ फुट तक था, और काफी एनर्जी इसके तनी एको मजबूत करने में आई, दूसरी कटिंग मैंने की थी, आप ये ध्यान से देखिए, इस चीज को देखिए, ये कटिंग मैंने की थी, ये साख्या थी, और मै आप देखेंगे यह 15 महा का पेड़ है और यह ललित का पेड़ है इस पर कितने फ्रूट आए हुए है आप देखिए इस पर गिनिए एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारह, तेरह, चोदह, पंदरह, सोलह, सतरह, टारह, उन्मीस, बीस, बीस फल है पिसान भाईयो मैं नहीं रखना चाहता था पर काफी लोग कहने लगे के नहीं यार अमरूद कब आएंगे अमरूद कब तो मैंने ये रखने शुरू कर दिये से, थोड़े से, मैंने का चलो देखते हैं, इनमें से भी कुछ मैं अभी काट दूँगा, ताकि ये मोटे हो जाएं, मैं सिर्फ ये देख रहा था कि कैसा फल आते हैं, ये है किसान भाईयो तीसरी कटिंग जो मैंने कल की की, ये देख ये देखिए, ये भुरा रंग है, ये डंडी पक चुकी है, वहाँ पर मैंने कटिंग की है, अब इसमें से देखिए, एक, दो, तीन, ये इस तरह से साखाई निकलेंगे, और जब साखाई निकलेंगे, ये देखिए, पोधे की इतनी कैनोपी बन चुकी, लगबक तीन अब मैं आपको एक पेड़ की कटिंग करके दिखा तो, ये मैं कर चुका हूँ, और मैं कटिंग करके दिखा, आइए, मैं आपको दिखा, ये मुझे जैन साब ने बताया था, कि इसकी मैंने थोड़ी सी यहाँ से ये तोड़ दीती, हाथ से तोड़ दीती, ये देखिए, जो दिखाई दे रहे हैं, ये हाथ से तोड़ दीती, हाथ से तोड़ते ही, इसमें से ये कल्ले निकलने शुरू भी है, और इन कल्लों में देखिए, फूल आ रहे हैं, लेकिन मुझे ये कैनोपी का रूप देना है, तो ये देखिए, यहाँ पर इसको ये करीब डेड़ फ जाता हूँ कि ये कटिंग क्यों कर रहा हूँ, इसका पहला काम है कैनोपी बनाना, और दूसरा काम है कि इसमें नए कल्ले निकलेंगे, और उन कल्लों से आपको फ्लावरिंग भी आएगी, किसान भाईयो थोड़ी सी कन्फूजिंग रहती है कुछ किसानों के मन में, आप उसको आज धान से देख लीजिए, ये पोधे 15 महीने के हैं, तो जिन भाईयों के अभी दो साल के नहीं हैं, वे ही एक कार्ये करें, जिन के बड़े हैं, उनको करने की ज़रुरत नहीं है, ये ध्यान रखिए, आप देखिए, इसमें पूरी हवा मिलेगी और इसकी कनोपी ये भी ललित का पेड़ है, आईए मैं अब एक पेड़ आपको दिखाता हूँ, ये पेड़ है मेरा वी एन आर, जिसे हम वो कहते हैं थाई, भाव भी बोलते हैं, ये थाई का पेड़ है, देखिए ये फरवरी में लगाया था, और कितना अच्छा पेड़े, इसको फूर् ausधिग बहुत आती है, इस पर मैंने एक अम्रूद भी रोका है, जो अम्रूद रॉके ऴे लिए हैं, एक अम्रूद नीचे है, ये देखने के लिए इस पर कैसी फूर्टिइ बहुत फूर्टिई आती है, देखिए इसको मैंने एक पेड़ दिखाता हूँ, ये वाले, ये यहां से पीला था उती है यह बहुत किसानों की समस्या है कि यह पोधा इस तरह से पीला था यह देखें अगर आप सभी को यह कितना पीला था इस पोधे में मैंने क्या किया जो दवाईया मैंने डाली वो मैं आपको आज बताता हूं और आप देखिए इसके पत्ते यह देखिए कि इस पोधे में मैंने लगभग एक महाँ पहले इस पोधे में 100 गराम दिये पी 50 गराम पोटास और 50 गराम सलफर डाला यह इतना मैटीरियल डालने के बाद में चारो तरफ और मैंने इसको पानी दिलवाया था उस पानी में मैंने 20 गराम बवस्तीन जो एक फंगी साइड होता है बवस्तीन डलवाई थी 10-10 लिटर पानी में और उसके बाद देखें पोधां कितना पाओ किसान भाईयो अगर आपके पोधों में भी इस प्रकार की समस्या है तो यह ट्रीटमेंट कर सकते हैं अब मैं इसकी कैनोपी देखिए यह बनाता है यह लालत आपको भी अच्छा नहीं मुझे तो गाओं में कहते रहते हैं कि आदमी थोड़ा पागल है अपने पोधे बड़े करता रहता है और काटता रहता है लेकिन नहीं अगर आप इनको नहीं काटेंगे तो यह एक अच्छी कैनोपी नहीं बनेगा और देखिए नीचे कितना अच्छा खाज बनेगा यह मल्चिंग हो जाएगी इसकी ड्रीप ल कि यह जो है आपके यह यह बहुत अच्छी कैनोपी बन कर आएगी इसकी पोधे देखिए यह अभी से निकलने लगे हैं इसमें और इस तरह से निए एक और पोधा है यह यह देखिए इसमें भी ऐसा ही था यह मैं इसको एक चीज़गा और धान रखिए छोटो छोटो नी अननेसरी एनरजी लेते रखते हैं तो इनको हटा दीजी आप यह भी जैसे मैं हटा दूँगा और यह आपका अगली बार जब अप्रैल में हम मिलेंगे इसके लिए इसके बाद मैं इसमें कोपर ओक्सी क्लोराइड का स्प्रे करवा दूँगा कोपर ओक्सी क्लोराइड चार ग्राम प्रति लीटर कोई भी इसकी कर टेंपू अगरा मिला कर आप कर सकते हैं किसान भाईयों आज मैं बहुत महत्तों पूर्ण आपसे बात साजह करना जाए यह बाग है मेरा यह आठ फिट की दूरी है यह जो दूरी है यह पांच पिट की आपको मैं दो तीन पेड दिखाऊंगा जो यह मिल चुके किसान भाईयों कभी भी जो हमारी इंडिया की वराइटी है उन्हें हाई डेंसिटी पर मत लगए कभी मत लगए वो अल्ट्रा हाई ड चीज़ का ध्यान रखिए आपको लादत बहुत आएगी आपको मेहनत बहुत पढ़ती है शगन विदी दस फिट बाई दस फिट से सुरू होती है और उसके बाद जो है यह अतिसा गन विदी में आप देख लीजिए क्या हाल है मेहनत बहुत पढ़ती है काटना बहुत घ्राइब के जादे क्टिंग करा हूं च्रीफ आपको एक दिखाया है असली कटिंग का काम मैं अगले हिए करूँगा यह मैं जब मेरे अमूरूद फसल खतम हो जाएगी तब मैं इन में से इनपो अटाना सुरू करूंगा नवंबर में मैं कुछ पैढ़ अखाऊँगा, एक एक पेड़ हटाऊंगा जब मेरा यह बाग आठ वाग दस उसके बाद मैं फिर इसे एक एक लाइन भी हटाऊंगा मैं इसे पुरा वैसा पाग करूंगा नॉर्मल बाग करूंगा चूंकि भाईयो यह चीज जो मैं अब बताने जा रहा हूं आपको यह कोई नहीं बता है रही है दस या बारा किलो मुझा जब्कि अगर वह डीस्टेंस दस हुजाएगी तो आपका मुझा दबल हो जाएगी आपकी मल्दूरी कम हो जाएगी, आपका खाद की कम हो जाएगी, आपकी देख वेटाएगी, तो ये चीज़ धानक है, और इस पर कभी भी 40-50 किलो अमरूद नहीं आएंगे, सगन विदी में कभी नहीं आएंगे, जबकि सामान्य विदी से लगाए हुए अपोदे मेर जाद बहुत ज़्यादा कटिंग है, सीवियर कटिंग है, मतलब मैं इसको फिर नीचे से काड़ हूँ, जैसे ये डंडी मैंने रखे है नो, तो मैं इसको यहाँ से काड़ हूँ, ये सीवियर कटिंग होती है, तो इस कटिंग में कभी भी हमारे L49 और बरफ खान के जो पेड़ है उनमें नहीं आई, कोई फल नहीं आई, तो ये इस कटिंग को नहीं मांगो, तीसरी चीज़, जो अपरेल में, जो हमने जून में कटिंग की थी, L49 और ये बरफ खान में, जो जी विलास में किरी थी, उसके बाद उसमें फल नहीं आया, ना के बराबर, सिर्फ दो चार पल सिमाया, तो ये कटिंग आप सर्दियों की फसल के लिए, अपरेल महा में, अपरेल के अंतिम सक्ता, कटिंग कर दीजिए, और उसको पानी दे दीजिए, और फिर जब पहली बारिस होती है, तब खार लगाई, तो किसान भाईयो, ये देखिए, मैं एक और अंतिम चीज आईए, ये दोनों पांच चिट पे रहे हैं, दोनों मिल गए, देखें, दोनों पेड मिल गए, इसके बाद देखिए, आपकी पेड सम मिल चुका है, अब बताईए, इनको जब पेड में फाल आएंगे, तो उनको फैलने के लिए भी जगह चलिए, अगर उनको जगह नही मिलेगी, तो वो काम नहीं, मतलब अच्छी तरह नहीं करता है, तो इनकी कटिंगी में रहे हैं, तो क्या आप सिर्फ कटिंगी करते रहेंगे हमें का, अरे कटिंग एक बार जब फसल लेते हैं, तब होनी चाहिए, वो भी लास्त के उसकी, अगर 30 अगन विदी, हमारे हाथ तो मुझे इसमें कोई दम नहीं नज़राया, यह मेरा एक्सिरियंस है, जो मैं आप से साजा कराने हैं, अब आप देखेंगे, यह चोटे वाली है, यह जरूर पाटी हैं, यह चोटे वाली हैं, इनको जरूर है, यह अननसेसरी आपकी एनर्जी लेए, अब देखेंगे, अब इसमें मैंने जगह बनाई है, इसी तरह से इसकी कटिंग करूँगा, तब जातर इनमें जगह बनाने करेंगे, तो आपको यह जगह बनाती रहनी पड़ेगी, यह तो, अब इसमें देखें थोड़ी जगह बनी है, लेकिन अब जो इसकी फूरूटिंग होगी, अब जो इसकी जो ने कल ले आएंगे, मैं खुद मात रहना, किसान भाईयो, यह मुझे नहीं पता कौन सा जही कितना अच्छा अम्रूद आया है, यह एक ही अम्रूद है, यह मुझे नहीं पता कौन से वराइटी है, इसको देखेंगे बाद में, और यह जो फल बहुत है, इसकी कटिन हमें बहुत जहन से करने थे, अप्रैल में जब आप इसको देखेंगे, आप इसमें इतने कल्ये फूटेंगे, अब पूरा जो अक्तूबर का महीना है, और यह नौंबर का महीना है, यह इसकी बड़ोतरीवे ले चुदी हमने खाद लगाया विया है, अब बखुद अच्छी इसमें, ग्रोथ होगी, बहुत अच्छी ग्रोथ होगी, और यह ठीक तरह से हो जाएगा, इसके बाद मैं देखूँगा, तो किसान भाईयो, यह थी सितंबर और अक्टूबर महा में, आपको अपने पोधों की कटिंग करने की, उन्हें शेप देने की, वो किसी भी, आप एक ची ध और अगर आपने, क्या नाम, नॉर्मल विधी में लगाया है, तो इसको बड़ी रखे, और अगली बार इतना अच्छे कैनों भी बंती से लिए हैं, किसान भाईयो, रही इसमें खाद की बाद, तो अगर आपने अभी तक इसमें खाद नहीं दिया है, जो आपने उस टाइम अप्राइल में दिया था, या जून में दिया था, तो अब इसमें थोड़ा खाद लगा सकते हैं, थोड़ा डी एपी रखिए, और थोड़ा आप इसमें पोटास भी लगा सकते हैं, थोड़ा इसमें सुपर फास्पेट की देवत नहीं है दी एपी और पोटास मिला कर लगा है अगर आपके पोदे स्वास है और अगर उनमें कोई रोग है जैसा पीलापन बहुत में है तो आप उसमें परती पोधा 50 ग्राम सलफर की मातर जड़े लिए और उसमें जो कार्बंडेज्म ह जो आपका आता है यह बवस्तीन आपी यह इसमें बवस्तीन में इसको जरूर दीजिए दो गराम परती लिटर पानी मिलाकर उसकी जड़ों में दीजिए जड़ों की फंगस खतम होगी पोधे बहुत अच्छे चलता है एक मैं पोधा और दिखाता हूं जो मेरा बीमारी से इस पोधे को दिहां से देखिए यह पीला था यहां से देखिए इसके पत्ते लग रहे हां अभी तक दिखिए लेकिन उस दवाई को आई आप देखिए कितने स्वस्थ हैं और इस प्रकार यह जो है ना आप अपने देखरें करें तो किसान भाईयों यह थी आज की प्रस्तुती सितंबर अक्टूबर महा में अम्रूद के पोदू की कटिए धन्यवाद नमस्कार जैहिंद जैभारत वंदेमाद